तरब में वावा एक्सपेरिमेंट में त्माँ दोस्तों को मरी तरव दोस्तों असलाम अलेकों और अभतुल्लाहिव बरकातूं ये बाई हैं मेरे पास किदर से आई हैं इस्तियानार और फैसलाबास ही हैं मेरे शहर कही हैं इन्होंने आज मेरी शिगिर्दी का ऐलान किया और मेरे टीम का इसा हुए इन्शालला तला तो नाम क्या आपका नजर अबास की वीडियो आईएगी दौाओं में यार रखें आपका दोस्तिकी बावा नहीं मैदर वस्तिना हूँ आसलाब अलेकम बावा एक्सपेरिमेंट के त्माव वीडियो को मेरी तरुप से प्यार बरा मुभब बरा असलाब और बिलक्सूस अपने उस्ताद मुहतरम, उस्ताद अजीम, मौसन अजीम, सुनियासियों के महागुरू बावाजी नहीं मैदर को मेरी तरफ से महबत बड़ा स्लाम डियर वीवर आज हमारे उस्ताद के चैनल के वीवर ने हमें नुस्का गिफ्ट गिए है तो मैंने उनसे अजायज़त लेके चैनल पे लगाने का था वो कहते खिया लगा देन वो नुसका यैए जिनको नशे की टोट की वज़ए से ौजसे के आजी होते हैं जिनको नशे की टोट लगती है और साम काटे का और तमाम जहरों का यह त्रयाद है बुकाल अनके उनका नाम है मुहम्मद रफीक, अली पूर्चठा, जिला बुजनावाला मैं उनका मुमबाइल नमबर भी बोल देता हूँ अगर किसी को इस मुश्के की समझ ना आए तो वो मुहम्मद रफीक साब से राप्ता कर सकते है उनका नमबर है 03225675789 फिर सुन ले 03225675789 जी विवर उन्होंने नुस्के दिया है कुश्टा संख का वो कहते हैं कि भी आदा किलो कुरूंड बात्थू का नुगदा बना लें अच्छे से और किसी रोगनी कुजा में डाल कर इस नुगदे का फर्शलहाफ सौ ग्राम संख के टुकडे कर लें और संख को अच्छे से दो लें और इस नुगदे का फर्शलहाफ दे कर गिल कमत करके जब गिल सूप जाए तो उसके बाद इसको 35 से 40 किलो की आग दे दें बढ़के की सेंटर में रखकर और मैं एक बात बूल गया उनकी बताना उनने कहा था कि जब कफूर सेंटर में जब संख के टुकड़ों के उपर थोड़ा थोड़ा कफूर दूड दें फिर बाकी नुकदा उपर रखकर बंद करके फिर 35 से 40 किलो की आग दें ये नफीस कुछता सफेद रंग का वाइट कलर में बरामद होगा इसकी एक रती फुराग है जब नशे के आदी को नशे की टोट महसूस हो तो तब एक रती उसको इसको इस्तमाल कराएं पांच दासमेंट में उसकी तबियत भाल हो जाएगी और आश्ता आश्ता उसकी नशे की आदद चूट जाएगी ये उन्हों का गिफ्ट था जो अपने अपने अस्ताद मुहतरम के चैनल के वीवर की नजर किया वालेकिम सलम